हलो फ्रेंड्स, वेलकम तो स्टडी 360, आइम रितेश और टोड़ेश और टोड़ेश करेंट फेर्स सेकेंड विक अक्टूबर 2017, तो लेट्स बिगीन आफ फर्स्ट कॉस्चिन, यह भाग हिंदी में होगा, अभी अभी GST काउंसिल ने कंपोजिशन स्टीम को अट्राक्ट करने के लिए और GST रेट्स को रिविजिट करने के लिए इन में से किसे G.O.M. गुरूप आफ मिनिस्टर्स की मीटिंग के लिए हैड बनाया है, तो जैसा भी आप लोग जानते हैं, GST जो है वो बहुत बड़ा revolution लेके आया है इंडिया में, जो भी मेरे multiple taxes थे, वो बिल्कूर single tax में हो गया है और exam point of view से आपको GST के बारे में बहुत चीज जाने के ज़रूरी है, जैसे GST दे हम लोग 1st July को मनाते हैं और जो GST इंप्लिमेंट करने वारा जो 1st country था, वो France था, और जो GST है, वो 101 संसोधर amendment act द्वारा लाया गया था, 101st amendment act के द्वारा ला गया था, under article 366a, और जो GST है, goods and service tax, इसके अंदर है total 3 types of tax है, जो की दोनों को mix कर गया है, तो इसमें बहुत सारी चीज है, जो की at least आपको ये सारी बाती तो जाने ही जाए है, और फिराल इसके जो, इसका जो answer है, जो की group of minister को जो head किया है, उनका नाम है हेमंत बिश्वा सर्मा, हेमंत बिश्वा सर्मा, सुझील कुमार जो मोदी है, ये बिहार के वाइस चीफ मिनिस्टर है, सर्मान सुनोवल जो है, ये आसाम के current चीफ मिनिस्टर है, Coming to the next question, इन में से कौन सी राज सरकार ने नौर्थ इस्ट लेबर मिनिस्टर की meeting को held किया है, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, जो नौर्थ इस स्टेट हमारा जो है, वहां से बहुत लोग माइगरेट होकर के दूसरे राज में जा रहे है, तो कि वहां की जो development है, वो काफी poor है, और इसे develop करने के लिए काफी समय लगेगा, तो ऐसे में बहुत सारे वहां के लोग वहां से plan कर रहे हैं, तो इसके लिए मनिपूर की सरकार ने नौर्थ इस लेबर मिनिस्टर की meeting को बुलाया है, और जिसके तहत यहां पे ये discuss किया ज जो मनिपूर की सरकार है, उनकी CM का नाम है बिरेन सिंग, इन में से इंडिया European Union Summit जो की नई दुल्ली के अंदर हुए है, कितने agreements को sign किया है, 3, 4, 5 या 6, तो total मैं आपको यहां पे एक बात बताना भूल गया, कि यह जो meeting हो रही है, यह मनिपूर के अंदर हो रही है, और यह यहां पे बहुत सारे National Parks of Wildlife Centuries है, जिसमें की एक Cable Lamjau National Park है, Cable Lamjau National Park है, यह वर्ल्ल का only floating National Park है, और यहां पे बहुत सारे Allby Lakes है, लोग टक लेक हो गए, Cable Lamjau National Park हो गए, तो यह साब बात भी आपको जाने है, जरूरी है, तो इन में से total agreement जो sign हुई है, इंडिया European Union Summit के हुई है, नरेद मोदी और डोनाल्ड टस्क, जो की European Council के जो चेर्मेन है, इन्होंने वाइड स्कोप और को जो बद्दे नज़र रखते विए, बहुत सारे इन्होंने agreements को deal किया था, जिनमें total 3 agreement sign हुई है, और यह agreement जो हुई है, यह नई दिली के अंदर हुई है, कम्यूट फर्स्ट फेज में कितने million euros को allot किया है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, European Investment Bank जो है, मेंगलोर मेट्रो रेल को 500 million euros के लिए help कर रही है, समधी जदाई है, और फर्स्ट फेज के लिए यह 300 million euros को की समधी जदाई है, कम्यूट तो नेस क्वेश्यन, किसकी leadership में central government ने, जो पा जो भी आपका international border है, वहाँ पर जो भी cross findings होती है, तो उसके problems को study करने के लिए, center government ने, एक panel बनाया है, उनको जो head करेंगे, वो head करेंगे, मतना पकौर, निशा कोथारी, वीना निनमल या फिर रीना मित्रा, जो करेंगी, यह करेंगी, रीना मित्रा, रीना मित्रा जो है, व इनमें से government ने 2017-2018 में sovereign gold bonds को issue किया है, तो किस साल पहली बार sovereign gold bond scheme को relaunch किया गया था, तो यह जो sovereign gold bond scheme है, इसके आने से जो sony की demand है, उसमें कमी आएगी, आपको पता होगा कि इंडिया में sony की जो मांग है, वो अधिक्तम import की जाती है, उसकी जो पूर्ती होती है, वो आयात इसके loss होता है, तो इसके आने से, इस scheme के आने से बहुत सारे जो enhancements होगी, बहुत सारे आपको loss of savings account है, उसमें भी बचाता आएगा, तो यह जो first time यह scheme आया था, यह union budget 2015-16 के first time अंदर आया था, इन में से, वो कौन सा metline storage company है, जिन्होंने chatbot easy connect को online customer service के लिए inaugurate किया है, तो यह जो आपकी जो company है, यह है Tata EIA life, और इन्होंने first time एक ऐसा online customer service through social media बनाया है, जिसके तहट बहुत सारे frequently questions को answer किया जाएगा, इस chatbot का नाम है, easy connect, जैसा कि आपको देख सकते हैं, easy connect, come to your next question, के MDB हैं वो और उन्हें जमिनी का हाइस सिविली ओनर से नवाजा गया है, इन में से Supreme Court द्वारा किसे महात्मा गांदी के मर्डर के लिए reprop के लिए फिर से अपॉइंट किया गया है, जैसा कि महात्मा गांदी के जो मृत्ती हुई थी, वो 1948 में हुई थी, नाथुराम गोट्से के द्वारा, तो इनके मर्टर को फिर से रिप्रॉप करने के लिए Supreme Court ने फिर से अपॉइंट किया है, और ये अपॉइंट कर रहे हैं अमरेंद शरन को, कम युँ टी नेस्ट कोशिएंट वीच और फॉलॉइंग इस इंडिया स्पॉर्टल डेडिकेटे टू पाराय स्पॉर्ट्स इसमें से वह कौन सब पॉर्टल होगा, ओनलाइन पॉर्टल होगा जो कि पाराय स्पॉर्स के लिए होगा, और जैसे कि आप लोग जानते हैं प तो यह जो पॉटल है इसका नाम है दनेसंस प्राइड.com इन में से कौन सी राज सरकार प्लास्टिक बैक्स को प्रहबिट करने के लिए जिसमें अधिक मातलम पाए जाती है उसे बैंड कर रही है वह कौन सी राज सरकार है गुजरात चतिसगर्ड मनिपूर या फिर कैरला जै सरकार वहां के सी एम वहां के रमन सींग है गुजरात मनिपूर के मैंने आपको बता चुका है बिरेन सींग है और के हैं पिनारी विजयन इन में से ब्रिक्स थिम्ड सरवेट ट्रेंड के तहट जो बहुत सारे कैरेजेज लगाये जाएंगे उसमें इंडियन कैरेज को क्या इंडियन कैरेज़ रिप्रेजन कर रहा है वह उदधेन कर रहा है चायना बही चाना जो अपने छेजे रेप्रेजन के साथ आ रहे हैं उनकी जो प्रतिविम्ब है उनका युनिशकिल चीजें भी डिम्धिक ब्राजीय का प्रेजन को इंडिया जो है वो एलिफेंट और योगा के थायत रिप्रजेंट करी है परदान मंत्री गरामीन डिजिटल स्थाथकातार अभियार इसकीम इन में से परदान मंत्री ने कहा लॉंच किया है गांधी नगर, एहमदाबाद, बरोडा या फिर बरोदरा तो ये लॉंच किया है गांधी नगर में कमें टू नेस्ट कोशियन वो इस दा निव चेर्मेन अफ सेभी तो सेक्रेटी और एक्षेंज बोर्ड अफ इंडिया के जो नए चेर्मेन बने है उनका नाम अजय त्यागी है इसके पहले यूके सिंग थे और जित पतेल जो है वो ही इस दा करेंट जो चेर्मेन आफ रिजव बैंक आफ इंडिया और जो रगुराम रांजयन है वो प्रिवेस थे तो करेक्ट एंसर जो सेभी के जो चेर्मेन है वो है अजय त्यागी कमें टू गर नेस्ट कोशियन और इमें से कौन सा प्राइविट सेक्टर बैंक है जिन्हों थी कॉम्प्री उपर कर लिये है इसने 327.27 करोड में एक्वाइर किया है एक्वाइर किया है हर साल इंडियन एर फोर्स डे किस दिन ऑफजर्व किया जाता है जैसा कि आप लोग जानते हैं इस बार इंडियन एर फोर्स ने 85th anniversary celebrate किया है और यह हर साल 8 October को मना जाता है 8 October आपको मैं बता देने चाहता हूं कि इंडियन एर फोर्स के जो फिल्ड मार्सल है उनका नाम विरेंद सिंग धनुआ है और इस टाइम ऑल्सो आप यह सलेवेटेट दी 85th anniversary इन में से किस कंट्री में dialogue of civilization conference को held गया जा रहा है Mexico, Venezuela, Guatemala या फिर Argentina तो यह जो कंट्री में जो held हो रही है dialogue of civilization यह गौतिमाला के अंदर हो रही है इसमें यह जो होस्ट कर रही है इसमें इंडिया के तरफ से archaeological survey of India host कर रही है with geographical society तो यह फोर्थ पार्ट जो है वो इंडिया होस्ट कर रही है और यह जो किस country के अंदर होगा यह हो रहा है गौतिमाला के अंदर गौतिमाला की राजा नहीं है गौतिमाला city इन में से नासा कि वह कौन सा robotic spacecraft है जो की पहला परतिविम लिया है फोबोस के स्टाओं जो फूर्ट का से टिलाइट में छिर्फ से नापसे घ्रोड लग्य़्य इपॉर्टेंक मैं हर्स को सबसे नाइट जीजे बताव गांगा आपको सारी चीज़ें देखनी है ध्यान के सुनी है तो इसका जो एंसर है जो नासा की जो स्पेस्क्राफ्ट है जो फोबोस के प्रतिविम को लिया है वो लिया है मार्च उडीसी ने मार्च उडीसी इन में से यूरूपियन बैंक ने जैसा कि मैंने आपको इसी वीडियो में पहरे वाले क्वेश्चन बता रखा है कि टोटल पांसो मिलियन का लोन दे रही है ये दे रही है बैंगलोर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट को बैंगलोर 9 अक्टूबर को हर सार वर्ल्ड पोस्ट मना जाता है तो इन में से कहां 1874 में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन को इस्टैबलिश किया गया था तो जो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन है वो 1874 को इस्टैबलिश किया गया था और यह जो इस्टैबलिश किया गया था क्या वो मुनिट जर्मनी में किया गया था इन में से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ वीक का थीम क्या था जो कि 9 से 14 अक्टूबर के बीच हुआ तो यह जो हुआ है यह मिनिस्टर है मिनका गांधी उनके अंडर हुआ है और इसकी थीम था यह था यह था डॉटर ऑफ इंडिया इन में से कौन अस्रेलिया के निक क्राइगियोज को हरा कर चाइना ओपन टैनिस टूनामेंट 2017 को जीत लिए है जैसे आप जैसा कि आपको पता है चाइना ओपन जो है वो लॉन टैनिस के अंदर आता है और राफेल नडाल ने जो कि स्पेइन के हैं उन्होंने अस्रिया के निक रागियोज को हरा कर चाइना ओपन जीत लिया है तो परेक्ट एंसरी राफेल नडाल राफेल नडाल इनमें से कौन सा बैंक 10 अक्टूबर इंडियन आम फोर्से के लिए यह थे उन्हां के वेलफेर के लिए उनके व्य替रमेंट के लिए वह 10 करोडूर रूपरी नाम है के लिए कि आइसी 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 आई बैंक की जो एंडी और सी यू है वह है चंदा कोचर एडी एक्सी यू की जो वह है वह है आदित्य पूरी स्विए की के जो नए चर्मा भी बनाए गया रंसुति भटाचार को जाने के बाद वह है रजी नीश कुमार और Axis Bank आपको पता है शिखासर्मा तो coming to the next question इन में से Economic Sciences के लिए किसे Nobel Prize दिया गया है Oliver Hart, Del Motsen, Richard Thaler या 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 यूजीन फार्मा जैसे कि मैंने आपको पिछले सब्ता के current event में बताया था कि Nobel Prize इस बाइ distribute हुए है बहुत सारे Fields में Nobel Peace Prize भी मिला है Medicine में मिला है तो इस बाइ Economic Sciences के लिए तो ये मिला है Richard Thaler को In the Field of Economic Sciences In the Field of Economic Sciences coming to the next question इन में से तीसरा अंतराश्ट्री Conference जो योगा जो नई दिली के अंदर हुआ उसका theme क्या था? Yoga for physical well-being Yoga for body and beyond Yoga for mental health या फिर Yoga for wellness तो आपको पता है कि हर साल हम लोग जो Yoga Day मनाते हैं International Yoga Day वो 21st of June को मनाते हैं This is very important for exam point of view क्योंकि this is spreading on a very large scale तो इस बाइसका theme था Yoga for wellness इन में से कौन सी राजे सरकार electricity को promote करने के लिए rural areas में Solar Briefcase को launch कर रही है उत्हरोवर्देश उत्रकहंड, करनाटका या फिर मध्यप्रदेश तो ये जो सरकार है ये उत्रकहंड की सरकार है और उत्रकहंड की सरकार है उत्रकहंड के जो CM है वो है TS Ravat TS Ravat इनकी सरकार जो है Rular Areas में electricity को promote करने के लिए पार्क नंदा देवी राजा जी नैशनल पार्क उत्राकरण को वैली और फ्लाउट दिखा जाता यह साई बहुत सारी महस्पून बात हैं जाको आपकी याद रखनी है इन में से यूजी सी पैंडल ने बनारस हिंदू यूनिवर्स्टी से हिंदू वर्ड और अलिगर्ड मुस्लिम यूनिवर्सटी से मुस्लिम वर्ड को हटाने के लिए क्यों रिकमेंड किया है तो जैसा कि आप लोग जानते हैं बनारस हिंदू यूनिवर्सटी टोटली हिंदू को दर्शाता है और तो इसका एंसर आप देख सकते हैं C option they do not reflect secularity UGC जो है यह एक body है जो की colleges को autonomy मिस प्रवाइड करती है उसके वो उनके बहुत सारी चीजों को चेक करती है कि उन्हें जो है आपको autonomy दी जानी चाहिए नहीं दीने चाहिए UGC को फुल कॉम है यह है University Grants Commission इन में से वो कॉंस्ती दो अफ्रीकल कंट्री जहां पर पहली बार रामनाथ कोविन इंडिया से बाहर निकले तो यह रामनाथ कोविन जो है हमारे देश के 14th president of India है और इन्होंने पहली बार इंडिया के बाहर कदम रखा है और यह जो है पहली बार यह question बहुत ही important बन जाता है क्योंकि जो most valuable nation brand जो है उनमें जो दो कंट्रीज है वो US और चाइना में ने टॉप किया है तो करेट टैंसरी US और चाइना और इस valuable nation brand में जो इंडिया ने इंडिया को जो रैंक था वो था एट एट्स रैंक पे इंडिया थी इनमें से फेप्सिको के फेप्सिको 207 के नई चैर्मेंन घान का नाम किया है कुमार बीदला अमध जल सेक रिच ले यांवी प्यरे नेट में तो जो नउई चैर्मेन बने है वो है अमध सेक क्स ने जीता है निको रोस्बर्ग मैक्षपर्ण लुईज हमिल्टन या इन में से किसे FTII का न्यू चेर्मन बना गया है जैसे कि आप लोग जानते हैं जो FTII के जो पहले चेर्मन थे जिनका नाम सा गजेंद्र चोहान इसको रिप्लेश किया है अनुपम खेरने अनुपम खेरने अनुपम खेर का कहना था कि जो गजेंद्र चोहान वह उन्होंने उनकी जो एक्षिएंसे वह बहुत ही कम है वह बहुत ही पहली जो महवाद की सीरी रहती थी उसमें वह रोल करते थे तो और करेंट में उनका कोई आटिस्टिक वैल्यू नहीं है तो यह जो पॉस्टिव पर एफ्टिया चेर्मन तो अनुपम खेर की डॉक्टर बिंदेश्वर पाठक बहुत ही फेमस नाम है यह आप जानते होंगे इन्होंने जो की लो कोस्ट जो सुलब इंटरनेशनल अवार्ट्स नेशनल आवाट्स मिला है और यह जो है इंटरनेशनल सुल सुलब इंटरनेशनल के तो यह जो टेक्नलोजी है इनका नाम है सुलब सुचाले सिस्टम कमेंटी तो नेश कोस्टियन स्पेस एस का वह रिसाइकल रॉकेट कौन है जो ने एट्लाइंटिक ओसियान में लेंड किया है फालकन एट फालकन नाइन फालकन तैन तो यह जो दिसको यूपीय से इंटर ऑपरडबल बनाने के विए कितने का समय दिया कितने महिने का समय दिया है 6 महींन आट महींनं 2 में तो रिजर्ब ऐंक-ऌफ इंडिया जिनके अभी जो चेर मैन वह लिए वो जीफ पटेल है उन्होंने बैंक और नॉन बैंक एंटिटीज को यूपियाई से इंटरॉपरियर बनाने के लिए उन्होंने च्छै महिने का समय दिया है नमामी गंगा प्रोग्राम के तहट किन स्रकार ने दो स्रीविच क्रेट्वेंट प्लांट की आपकी मंजूरी दे दी गिए यह जो दो स्रीविच प्लांट है यह उत्रप्रदेश के कि शहर में कि जाएंगी रप्र बनारस लखनवय्व्वार्ज अलाभाब या पी कउनौर्ज गाजियाब Canad तो यह जो दो ट्रीट्क्रमेंट प्लांट्स है यह हरिद्वार और बनारस के लगाए जाएंगी अरुन जेटली ने G20 Finance Ministers और Central Bank Governors की मीटिंग हेल हुई थी यह मीटिंग कहा हेल हुई थी जिसमें अरुन जेटली ने पार्टिसपेट किया था तो जैसा कि आप लोग जानते हैं यह जो अरुन जेटली है यह G20 Finance Ministers की बैटेंग में गए थे यह जो मीटिंग हुई थी यह कि एंजला मेरकल जो है वो वर्ल्स पावफुल वुमेन में गीन जाती है इंपक्ट इस रैंक वन वर्ल्स मोस्ट पावफुल वुमेन इन में से वह कौन साथ दो देश है जो रिसेंटली यूनेस्को से कुईट कर लिया है बार अक्टूबर 2017 को तो इस इस वेरी अलार्मिं situation पर यूनेस्को क्योंकि यह जो देश है इसके हटने से यूनेस्को की जो funding है वो बहुत ही drastic rate से कम हो जाएगी क्योंकि यह one-fifth of total funding करता था यह देश यह देश है USA USA और इसराइल ने कुट कर दिया है यूनेस्को से यूनेस्को इसलिए क्योंकि यह जो यूनेस्को थी य इसराइल विरोधी थी इसराइल की बहुत सारी इनकी demands को यह means work out कर देती थी इसे USA ने भी इसे withdraw कर लिया है यूनेस्को से यूनेस्को की जो headquarter है वो फ्रांस पैरीस में यह सब बातें आपको जानी बहुत जरूरी है क्योंकि यह कभी ही कुछी पूछता है कि यूनेस्को क this is a fund for children's or UNICEF की जो full firm होती है वो होती है United Nation International Children's Emergency Fund जिसकी headquarter है New York coming to the next question इन में से कौन सा bank है जिनोंने smart app zones को launch किया है to nurture collaborate with startups startup companies को बढ़ावा देने के लिए smart app zones को launch किया है वह कौन सा bank है तो यह जो bank है वह है SDFC bank SDFC bank तो SDFC bank ने launch किया है जिसके जो chairman है वह अधितित पूरी अधितित पूरी क्योंकि वह कौन सी oil company है जिनोंने पहली बार मायरमान के साथ के लिए ट्रेट करना स्टार्ट कर दिया है HPCL BPCL IOCL या भी ONGC तो यह जो तील कंपनी है इन्होंने पहली बार मैंनमार के साथ ट्रेट करना स्टार्ट कर दिया यह कंपनी है इंसान Petroleum Corporation Limited भारत Petroleum Corporation Limited IOCL इंडियन और ONGC और ने चलो गैस कमिशन और मिशने आप यह जो नाम देख रहे हैं यह अभी पाकिस्तान के अब जाएंगे चाइना कि यह नियुक्त हो गया है चाइना के निव ब्रैंड अबएजडर लेस्ली थैंग है विस्तारा का निव चीफ बनाया गया है विस्तारा एक एरलाइन है जो की टाटा और Singapore Airlines की Joint Venture से बनी है विस्टाला एर लाइन जो है वो Tata और Singapore की Joint Venture से बनी है इसकी जो Brand Ambassador है वो है DP का पादुपून. Coming to the next question. इंडियर एरफोस ने इस बार 85th अनिवर्सी बनाया इसी दोरान उन्होंने एक आप को लॉंच कुया है आई एक प्रस्नल के लिए इसके तहट जो भी रिटार्ड एक्स सर्विसमें होंगे उनके लिए बहुत सारी है यह आपका जो नाम है यह है मेड टेक मेड इजी मेड एर या मेड वाच मेड वाच मेड वाच कमिटी दो नेस कोश्चियन इनमें से कौन सी पहली महिला है जो जो ऑफिशेट करेंगे एस रफरी इन फीफा अंटर 70 फूटबाल वल्कप तो पहली बार जो है इंडिया होस कर दिया फीफा अंटर 70 वल्कप और जो पहली बार इसमें महिला भी होश करेंगी उनका नाम है इसी दिरह स्टॉबली कमें टीजाने स्कूस्चियन अप्रूब कर दिया है टेस्ट चंपिन्सिप और अडिया लीग को खेलाने के लिए 13 अक्टूबर 2017 को यह मंजूरी मिली ह है यह पहली बार किस इयर में स्टार्ट होगी यह स्टार्ट होगी 2021 में 2021 और आपको बहुत चीज़ें यादट नहीं है इसके जो चेर्मेन है वो शशांक मनुहर है पैसिरेंट है वो जहीर अबास है और सीओ जो है वो है डेविट बिचार्चन तो थैंक यू पर वाचिंग और यह सेकेंड पार्ट था करेंट अपर्स का तो कीप विजिटिंग आउर चैनल और सब्सक्राइब करना ना भूले है आउर चैनल स्रेडी 360 थैंक यू